Hello student, welcome to the Samarth app prep. और रिप्रोडक्टिव यूनिट जो थी CUET के सिलेबस की, उसके अंदर जो लेक्चर नंबर थ्री जो है वो आज का हमारा है और उसका टॉपिक है REPRODUCTION IN HUMAN। इस यूनिट के अंदर सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस आते हैं आपके वो इसी यूनिट से, इस चैप्टर से ही, इसी टॉपिक से आते हैं। तो इसलिए इस इस चैप्टर को आपको ध्यान से पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में बिल्कुल डिटेल में स्टडी करना है। तो सबसे पहले ले लेते हैं कि ह्यूमन REPRODUCTION के अंदर कौन-कौन सी इवेंट्स जो हैं वो होगी। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इवेंट्स जो हैं वो प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट है, यानी कि जिसमें गैमेट फॉर्मेशन है और गैमेट ट्रांसफर है। दूसरी इवेंट जो है वो फर्टिलाइजेशन है, उसके अंदर तीसरी इवेंट जो है वो है पोस्ट फर्टिलाइजेशन या फिर एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। तो यहाँ पे देखिए आप ऐसे कि गैमेटोजेनेसिस का जो इवेंट है आपका, ऐसे जो गैमेटोजेनेसिस का इवेंट है और इसी इवेंट के अंदर आप देखेंगे कि अपने पास में गैमेटोजेनेसिस में फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म या फॉर्मेशन ऑफ ओवम, इस जो प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्म फॉर्मेशन को स्पर्मेटोजेनेसिस और इसको बोलते हैं हम ऊजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस जो है वो आपके मेल ह्यूमन के अंदर होता है और ऊजेनेसिस का प्रोसेस जो है वो फीमेल ह्यूमन के अंदर कंडक्ट होता है। नेक्स्ट आता है आपका गैमेट ट्रांसफर। जब गैमेट बन गए हैं उसके बाद में गैमेट ट्रांसफर है, तो उसके अंदर क्या होगा, sperm to female genital tract है, यानी कि जो स्पर्म है वो मेल यूरोजेनाइटल पाथ से कहाँ पे पहुँचने चाहिए, फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट पे पहुँचने चाहिए। तो फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट पे जब ये पहुँचेंगे तो आप देखिए कि इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंसेमिनेशन, जो कि इस चैप्टर में आगे आएगा। नेक्स्ट आता है आपका fusion of gametes. Fusion of gametes के अंदर क्या रहता है आपका, ये जो प्रोसेस है इस प्रोसेस को आप फर्टिलाइजेशन के नाम से भी जानते हो। फर्टिलाइजेशन जो प्रोसेस है, है ना, वही प्रोसेस आपका कैसा रहता है, फ्यूजन वाला जो प्रोसेस है वो रहता है। नेक्स्ट जो आता है इसके अंदर ऐसे पोस्ट फर्टिलाइजेशन, यानी कि जब फर्टिलाइजेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में आप जो है वो जाइगोटिक डेवलपमेंट की तरफ मूव कर जाते हैं, यानी कि जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाता है और इम्प्लांटेशन हो जाता है, यानी कि जो जाइगोट है वो यूट्रस की वॉल के ऊपर इस तरीके से चिपक जाएगा। ये आगे हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और लास्ट जो आता है वो आता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट और पार्चुरेशन, यानी कि delivery of the baby. Baby जो आपका चाइल्ड रहता है उस चाइल्ड की जो बर्थ का प्रोसेस है उसको हम क्या बोलते हैं, birth of the human baby embryogenesis के अंदर। तो ये जो इवेंट्स है ये हम इस पूरे के अंदर पढ़ने वाले हैं। आप जो है आगे ध्यान से एक एक करके देखते जाइए। तो ये जो प्रोसेस है आपका, ये है आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम।
मेल रिप्रोडक्टिव जो आपका ये है सिस्टम, इसके अंदर डिफरेंट पार्ट्स इस डायग्राम्स के डायग्राम के अंदर शो किए गए हैं और इनको एक एक करके अपन डिटेल में देख लेते हैं, इनका बेसिक फंक्शन क्या है और किस तरीके से ये इन्वॉल्व रहते हैं फर्टिलाइजेशन और reproduction में। तो सबसे पहले आप देखिए, मेल के अंदर जो मेजर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो ऑर्गन आपका रहता है टेस्टिस और फीमेल के केस में रहता है ओवरी। तो मेल के केस के अंदर ये जो, अ, वन पेयर ऑफ टेस्टिस आपको मिलते हैं, ये है और ये एक ये है। इसको आपको डाइसेक्ट करके दिखाया हुआ है, यहाँ पे इसको रो दिखाया हुआ है। अब आप देखिए ये जो आपका, अ, टेस्टीज रहता है, इस टेस्टीज के अंदर डिफरेंट ब्लॉक्स बने रहते हैं ऐसे, यानी कि टेस्टिकुलर लोब्स वगैरह यहाँ पे रहती हैं और इन लोब्स के अंदर आपको सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स यहाँ पे मिलती हैं। इन्हीं लोब्स के अंदर क्या मिलेंगी, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स। और इन ट्यूब्यूल्स के पास में ही प्राइमोडियम जर्म सेल्स होती है जो कि स्पर्म का फॉर्मेशन करती है। और उसके बाद में ये सारी सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स यहाँ पे आके खुलती हैं एक जगह पे जिसको हम बोलते हैं रेटेटेस्टीज। रेटेटेस्टीज से एक ट्यूब जाती है जिसको हम बोलते हैं वासा इफ्रेंसिया। वासा इफ्रेंसिया। रेटेटेस्टीज जो है वो ये वाला पार्ट है, अलग कलर में बना देते हैं ताकि आपको याद रहे। ये रेटेटेस्टीज है इतना पार्ट, और उसके बाद में जो आगे वाला पार्ट है ये जो है ये रेड कलर का दिखाई दे रहा है, ये आपका क्या है, वासा इफ्रेंसिया। वासा इफ्रेंसिया जो रहता है आपका, ये आगे फर्दर एपिडिडाइमिस यानी कि जो एपिटेस्टीज होता है एक तरह से उसके अंदर कंटिन्यू रहते हैं। वासा डिफरेंशिया एपिटेस्टीज और एपिडिडाइमिस के अंदर कंटिन्यू रहते हैं। अब आप देखिए कि इसके अंदर क्या होगा, अब इन टेस्टीज से जब स्पर्म जो है वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से रेटेटेस्टीज में आ गए, रेटेटेस्टीज से वासा इफ्रेंसिया में, वासा इफ्रेंसिया से आ गए आपके एपिटेस्टीज में और एपिडिडाइमिस में। और यहाँ पे आने के बाद में यहाँ से आप देखोगे कि ये जो ट्यूब जा रही है ऊपर, ये है वासा डिफरेंस, ये है वॉस डिफरेंस। ये वॉस डिफरेंस आती है आगे इन्हीं स्पर्म्स को लेके आगे आगे आपके यूरिनरी ब्लैडर के इस पार्ट के तक जो है पहुंच जाती है। अब यहां पर नीचे से जो है, यहां से आए हैं आपके स्पर्म, इस जगह से जो आए हैं वो क्या है, स्पर्म है। और आप देखेंगे कि उसके आगे फिर आपके तीन तरह की आपको ग्लैंड्स मिलती हैं। ये ग्लैंड्स होती है नंबर वन पे सेमाइनल वेसिकल, नंबर टू पे प्रोस्टेट ग्लैंड, नंबर थ्री पे बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। तो इधर से जो है वो स्पर्म आए हैं, ये स्पर्म आ गए और यहाँ पे आते ही सबसे पहले ये, ये किसके पास जाएंगे, सेमाइनल वेसिकल के पास में, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। ये दोनों जो होती हैं ये एक मिल्की सिक्रीशन जो होता है वो इसके अंदर लोड कर देते हैं, मिल्की सिक्रीशन।
मिल्की सिक्रीशन जो होगा उसको किसमें लोड कर दिया जाएगा, आपके जो मिल्की सिक्रीशन होगा उसको रिलीज कर दिया जाएगा और स्पर्म के साथ मिक्स कर दिया जाएगा। और साथ में जो ये छोटी छोटी दो ग्लैंड्स दिखाई दे रही हैं यहाँ पे, ये बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड्स हैं। और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड का मतलब है कि ये ग्लैंड्स जो है आपके किसमें काम में आती हैं, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड्स जो होती हैं वो आपके एक लुब्रिकेंट रिलीज करती हैं। ये जो होगी ये क्या करेगी, लुब्रिकेंट रिलीज करेगी। और ये लुब्रिकेंट जब पॉपुलेशन के टाइम में जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसको फ्रिक्शन से क्या करता है, बचाता है। अदरवाइज फ्रिक्शन से जो है ये डैमेज हो सकता है और इसलिए ये लुब्रिकेंट्स रिलीज करेगी। सेमाइनल वेसाइकल और प्रोस्टेट जो है वो मिल्की सिक्रीशन ऐड कर देती है। और इस सिक्रीशन के अंदर होता क्या है, इस सिक्रीशन के अंदर आप ध्यान से देखेंगे तो इस सिक्रीशन में क्या मिलेगा आपको, फ्रक्टोज मिलेगी, यानी कि फ्रक्टोज शुगर है वो मिलेगी, एनर्जी सोर्स है स्पर्म्स के लिए। दूसरा जो है आपका कैल्शियम आयन जो है इसके अंदर आपको मिलता है, कैल्शियम आयन रहता है और फ्रक्टोज रहती है। Calcium ion is responsible for the motility of the sperms. जैसे ही स्पर्म बाहर निकलेंगे और इंसेमिनेशन का प्रोसेस होगा, उनको एग तक पहुंचना पड़ेगा, तो वो एक, एक स्पाइरल पाथ में या इस तरह से स्पाइरल पाथ में ग्रो, अ, मूव करते हुए आगे फर्दर और ओवम से जाके फ्यूज हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमने क्या है कि इसके पार्ट देखे हैं। ये जो बड़ा पार्ट है ये, ये यूरेटर का पार्ट है। यूरेटर के ऊपर ये ऊपर से जो, जो, जो ट्यूब्स जो आ रही हैं ये आपकी किडनी से आ रही हैं, ये यूरेटर है और ये यूरिनरी ब्लैडर है। यूरिनरी ब्लैडर जो है और ये टेस्टीज है। टेस्टीज के अंदर आपके टेस्टिकुलर लोब्स हैं। टेस्टिकुलर लोब्स, लोब्स जो हैं उनके अंदर सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर स्पर्म बन रहे हैं और वो स्पर्म रेटे टेस्टीज में आ रहे हैं। उसके बाद में आपके, अ, वोसा इफरेंसिया से होते हुए एपिडिडाइमिस में जाएंगे और एपिडिडाइमिस से फिर वोसा डिफरेंस से होते हुए ये सारे स्पर्म्स जो है मूव करके कहाँ आ जाएंगे, इस जगह पे, यानी कि यू-, आपके यूरिनरी ब्लैडर में। और यहाँ से आने के बाद में इसके अंदर तीन तरह की ग्लैंड्स रहती हैं, जैसा मैंने बताया आपको, सेमाइनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड्स। ये तीनों ग्लैंड ही वन बाय वन अपना अपना सिक्रीट। देखो ये वाली जो ग्लैंड, ग्लैंड है बड़ी वाली, ये सेमाइनल वेसिकल है। उसका में ये जो बटरफ्लाई जैसी दिखाई दे रही है आपको, ये क्या है आपकी प्रोस्टेट ग्लैंड है। और जो दो छोटी छोटी ग्लैंड्स हैं यहाँ पे ऐसे, तो ये जो ग्लैंड्स होती हैं बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड होती है। तो तीनों तरह की जो ग्लैंड्स हैं आपकी, ये, ये ग्लैंड्स जो है इसके अंदर अपना अपना सिक्रीशंस ऐड कर देती हैं और ऐड करने के बाद में ये बन जाता है सीमन, ठीक है ना। यहां से जो स्पर्म आए थे उस स्पर्म में seminal vesicle and prostate gland का सिक्रीशन मिक्स करने पे जो सब्सटेंस बनता है उसको हम बोलते हैं सीमन। और ये सीमन जो होता है ये फिर होता हुआ यूरोजेनिटल पाथ के थ्रू होता हुआ, पेनिस के थ्रू होता हुआ यहाँ से बॉडी जो है मेल की बॉडी से बाहर निकल आएगा। तो इस तरीके से क्या रहता है कि ये जो है ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। और इस मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको ध्यान में क्या रखना है, आपके पास में कितने पेयर टेस्टीज हैं, आपके पास में कितने पेयर वासा वास डिफरेंस है, आपके पास में कौन कौन सी ग्लैंड्स हैं और वो उनका नंबर कितना है, सेमाइनल वेसिकल कितनी बार प्रेजेंट रहती हैं और दूसरी ग्लैंड्स जो हैं वो कितनी कितनी बार प्रेजेंट रहती हैं। तो आपको पता रहना चाहिए कि ये ये जो ग्लैंड्स हैं आपकी, हाँ, ये जो ग्लैंड्स हैं ये जैसे यूरिनरी ब्लैडर तो कितना होता है आपके पास में, वन होता है। सेमाइनल वेसिकल कितनी होती है, टू होती है, एक एक इस साइड में और एक इस साइड में। उसके अलावा प्रोस्टेट ग्लैंड जो है ये भी कितनी है, वन और टू, तो ये भी टू होती है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड भी कितनी है आपके पास में, टू है। और यूरेथ्रा यानी कि वो पाथ जिसके थ्रू सीमन जो है वो पेनिस के थ्रू होता हुआ बॉडी से बाहर आ जाता है। तो ये सारा सेट रहता है। टेस्टीज आपके पास में कितने, वन एंड टू, तो टू टेस्टीज है। और इसके अंदर आपको जो वास डिफरेंस मिलेगी वो भी कितनी होगी, टू होगी। एपिडिडाइमिस इस वाले टेस्टीज का, इस वाले टेस्टीज का भी, तो ये भी क्या है आपके पास में टू है। वॉस इफरेंशिया भी टू है मान लो, और वॉस इफरेंशिया जो होती हैं वो आपकी एक सीरीज रहती हैं। रेटेड टेस्टीज और टेस्टिकुलर लोब्यूल्स आपके इस, इस नंबर में आपके पास में मिलते हैं। तो ये है आपका male reproductive system. Male reproductive system के अंदर आपको इतना सा ध्यान में रखना है कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो कौन-कौन से उसके पार्ट्स हैं, यानी कि एपिडिडाइमिस का सिचुएशन कहाँ पे है, उस वास, वास इफरेंशिया की लोकेशन कहाँ पे है। कई बच्चे जो है वासा, वास, वासा इफरेंशिया और वास डिफरेंस दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इतना याद में रखना है कि जो वास इफरेंशिया होती है वो आपके रेटेड टेस्टीज से, और ये जो आगे ट्यूब्यूल्स होती हैं जो कि आपके एपिडिडाइमिस के अंदर लेके जाती हैं स्पर्म्स को, एपिडिडाइमिस के अंदर स्पर्म्स को वापस से मैचुरेशन और कैपेसिटेशन का प्रोसेस किया जाता है, उनको इस, इस कैप, कैप, कैपेबल बनाया जाता है कि वो आगे जाके एग को फर्टिलाइज कर सकें। तो ये आपका जो है ये क्या है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। इसके अंदर उनके पॉइंट कौन-कौन से हैं वो अपन देख लेते हैं एक एक करके। तो देखिए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो होगा आपका वो कैसे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, कौन-कौन चीजों से मिलकर बना हुआ है, टेस्टिकल्स हैं, है ना, इनको इरेज कर देते हैं एक बार, ये देखिए। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो जो आपको डायग्राम बताया था उसी डायग्राम के अकॉर्डिंग ये सारे लिखे हुए हैं यहाँ पे। आप देखिए कि जो टेस्टिकल्स आपके पास में है, वन पेयर मिलेगा यानी कि टू टेस्टिकल्स रहते हैं, और इन ये टेस्टिकल्स एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर में क्या रहते हैं, आपके सेफ रहते हैं, और उस पाउच लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं स्क्रोटम। तो स्क्रोटम वो एक स्ट्रक्चर है, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर आपके टेस्टिस जो है वो दोनों रखे हुए हैं, सेफ हैं। They are responsible for the production of the sperm and the male hormone testosterone. ये टेस्टिकल्स स्पर्म प्रोड्यूस करेंगे और दूसरा फंक्शन क्या करेंगे, मेल हार्मोन टेस्टेरोन को, टेस्टोस्टेरोन को रिलीज करेंगे। यानी कि टेस्टिस जो हैं वो एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह भी पार्ट एक, एक तरह से इन्वॉल्व रहते हैं, एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह भी बिहेव करते हैं टेस्टिस। तो नेक्स्ट आता है आपका स्क्रोटम। तो ये सैक लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर ये है ना, और ये बॉडी से बाहर सिचुएटेड रहते हैं। तो टेस्टिकल्स हैं ह्यूमन के अंदर, ये बॉडी से बाहर सिचुएटेड रहते हैं और बाहर सिचुएटेड रहने का कारण एक ही है कि बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री होता है और स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए आपको 35 डिग्री का अराउंड टेम्परेचर चाहिए। तो इसीलिए क्या है, डेढ़ से दो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर कम रहता है स्क्रोटम के अंदर, यानी कि ये इनका टेम्परेचर है वो 35 के अराउंड रहेगा। इसीलिए क्या है कि जो स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस जो रहती है उसके लिए आपको 35 डिग्री चाहिए। लेकिन ऊजेनेसिस का जो प्रोसेस होता है यानी कि ओवम फॉर्मेशन का फीमेल में, वो 37 डिग्री पे हो जाता है। लेकिन आपको स्पर्म प्रोडक्शन के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए, 35 डिग्री। इसीलिए जो, अ, टेस्टीज रहते हैं वो बॉडी से बाहर सिचुएटेड रहते हैं ताकि जो टेम्परेचर है वो, वो बॉडी टेम्परेचर से थोड़ा सा कम हो जाए, और इसीलिए 35 डिग्री के अराउंड ये रहता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, वॉश डिफरेंस क्या करती है। डिफरेंस मैंने बताया था आपको, ये जो टेस्टीज हैं मान लीजिए कि इनसे और स्पर्म लेके और फिर यूरेटर तक आती है, तो यही काम ही करना, mature and pass urethra, urethra के अंदर आती है, muscular lobes called the vasa deferens, ये रहता है एपिडिडाइमिस। एक्सेसरी ग्लैंड कौन कौन सी है, तीन ग्लैंड मैंने बताई थी आपको, कौन कौन सी, सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और काउपर्स ग्लैंड। इसी को हम बोलते हैं बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड्स। और ये क्या करते हैं, the secretions from these three glands to form a fluid called semen. इनके स्पर्म के साथ मिक्स होने के बाद में और आपको क्या क्या दिखेगा, सीमन का फॉर्मेशन जो है वो दिखाई देता है। तो सीमन फॉर्मेशन जो है वो कब होगा, सीमन फॉर्मेशन आपका कब होगा, जब इन तीनों ग्लैंड्स के सिक्रीशन और स्पर्म के साथ मिक्स हो जाते हैं तभी आपको क्या होगा, सीमन का फॉर्मेशन होता है। पेनिस जो है वो आउटर पार्ट है, है ना, सिलेंड्रिकल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स रहती है बोथ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के अंदर। ये क्या करता है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन, यानी कि वहीं से यूरिन भी पास होता है और वहीं से स्पर्म भी पास होते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं हम यूरो और फिर बोलते हैं जेनाइटल, यूरोजेनाइटल पाथ बोलते हैं आपके पेनिस को। तो इस तरीके से ये एक बेसिक सा आपका है। उसके बाद में नेक्स्ट जो आता है वो आता है आपका स्ट्रक्चर ऑफ टेस्टीज। तो ये डिस्कस कर लेते हैं। ये मैंने जैसे मैंने आपको बताया भी था पीछे कि किस तरह से टेस्टीज जो हैं वो सिचुएटेड रहते हैं। वन पेयर ऑफ टेस्टीज है और इनके इंटरनल स्ट्रक्चर कौन कौन सी है और ट्यूब्यूल्स कौन कौन सी इनके अंदर मिलेगी। तो आप ये ध्यान से देख लीजिए कि टेस्टीज के अंदर मैंने आपको ट्यूब्यूल्स लाइक, अ, आपको लोब्स बताई थी, तो ये लोब्स जो हैं वो कौन सी हैं, टेस्टिकुलर लोब्स हैं। ये देखिए यहाँ पे ये लोब्स बनी हुई है, अलग-अलग तरह की लोब्स जो हैं वो यहाँ पे इस तरीके से टेस्टीज के अंदर बनी हुई हैं। और इन्हीं लोब्स के अंदर ये जो ट्यूब्स हैं ये क्या है आपकी, ये आपकी सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, ठीक है ना। तो आप देखिए इसमें क्या होगा कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, देखिए ये जो है ये आपकी लोब है, टेस्टिकुलर लोब, और टेस्टिकुलर लोब के अंदर ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स जो है उसके बाद में ये ढेर सारी सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स इधर से इधर से इधर से सारी जगहों से आके इस जगह पे ओपन करती हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, रिटे टेस्टीज। ये वाला पार्ट होता है आपका रिटे टेस्टीज। रिटे टेस्टीज और इसके ऊपर टेस्टीज के ऊपर ये जो मिलता है, है ना, इसको हम क्या बोलेंगे आपको, कैपुट कार्पस, कार्पस एंड कुडा एपिडिडाइमिस। तो ये जो एपिडिडाइमिस जो रहता है ऊपर का, है ना, ये भी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती है। तो रिटे टेस्टीज से एपिडिडाइमिस में स्पर्म को फॉरवर्ड करने के लिए आपके पास में इस तरीके से क्या रहेगी, जो एफेरेंट डक्टल्स रहती है, है ना, है ना, इस तरीके से क्या रहेगी ये, इस तरीके से ये रहती है। इनको हम क्या बोलते हैं, वॉस, वासा इफ्रेंसिया। इन्हीं को हमने क्या बोला था, वासा इफ्रेंसिया। तो ये वासा इफ्रेंसिया है जो कि रिटे टेस्टिस से किसको कनेक्ट करती है, जो एपिडिडाइमिस है उसको कलेक्ट करती है। एपिडिडाइमिस के तीन पार्ट होते हैं, ऊपर वाला पार्ट यानी कि ये वाला पार्ट, उसके बाद में बीच का पार्ट और एक नीचे वाला पार्ट। इसको हम बोलते हैं कैपुट, कैपुट एपिडिडाइमिस, बीच वाले को बोलते हैं कॉर्पस एपिडिडाइमिस और नीचे वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, कॉडल एपिडिडाइमिस, नीचे वाला। अब कॉडल एपिडिडाइमिस से ही आपकी जो वासा, आ, ये, ये जो, आ, डक्ट रहती है वो वास डिफरेंस जो है वो ऊपर की तरफ जाती है ऐसे। ये कहाँ जाएगी, कैपुट एपिडिडाइमिस से ऊपर की तरफ जाएगी ऐसे, और ये स्पर्म्स को लेके निकलती है। तो ये रहता है आपका पूरा इसके अंदर, हाँ, तो ये रहता है पूरा। इन, इनकी जो लेयर रहती है उसको हम, अ, पैराइटल लेयर्स बोलते हैं, अंदर की तरफ जो होगी उसको विसरल लेयर्स बोलेंगे। ये पूरी स्ट्रक्चर टेस्टीज की है और ऊपर की तरफ जो है आपके स्पर्मेटिक, स्पर्मेटिड को, स्पर्मेटिक कोड रहती है जिससे कि ये जुड़े रहते हैं, है ना, ये रहता है पूरा। तो आपने इसकी स्ट्रक्चर में क्या-क्या देखा है, आपने देखा है कि इसके अंदर टेस्टिकुलर लोब्स हैं, लोब्स के अंदर सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर आपके रिटेड टेस्टीज हैं, रिटेड टेस्टीज के अंदर क्या है आपका एफेरेंट रिटेड टेस्टीज जो है वो फिर बाद में वास इफरेंसिया के अंदर होते हुए और एपिडिडाइमिस जो होता है उसके अंदर चले जाते हैं। एपिडिडाइमिस के तीन पार्ट है, caput, corpus and cauda. And उसके बाद में यहाँ से इफेरेंट जो होगी वो ऊपर की तरफ जाएगी, वासा डिफरेंस जो होगी वो ऊपर की तरफ स्पर्म को लेके चली जाती है और बाद में उसके अंदर जो थ्री एक्सेसरी ग्लैंड्स हैं उनके, अ, सिक्रीशंस जो हैं वो उनके अंदर मिक्स कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये है आपकी स्ट्रक्चर किसकी, स्पर्म की स्ट्रक्चर। नेक्स्ट जो आता है आपके पास में वो आता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसके अंदर क्या-क्या रहेगा वो सारी चीजें अपन एक बार देख लेते हैं। तो इसको इरेज कर देंगे, इसमें वही चीजें बताई जाएगी आपको कि भाई टेस्टिकल्स कितने होते हैं, उनमें सेल्स कौन-कौन सी रहती हैं और कैसे कैसे सारी स्ट्रक्चर जो है वो रहती है। अब ध्यान से देखिए इसके अंदर <clears throat> आपके ये मैंने बता दिया आपको कि टेस्टीज हैं वो बॉडी से बाहर सिचुएटेड रहते हैं एब्डोमिनल कैविटी के। ये किस लिए होते हैं? ताकि दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर जो है वो कम रहे। इंटरनल बॉडी टेम्परेचर से two to two point five degree temperature जो है वो इनका कम रहता है। उसके बाद में each testis has about two fifty compartment, जिनको हम टेस्टिकुलर लोब्यूल्स बोलते हैं। जो हमने ये टेस्टीज की स्ट्रक्चर में जो ऐसे लोब्यूल्स बनाए थे, ये उनकी बात हो रही है, ये लोब्यूल्स हैं। हर एक लोब्यूल में क्या रहेगा आपके पास में, कोइल्ड आपके सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स इस तरीके से रहती है। ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स है, ये यहाँ पे सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स जो है इस तरीके से रहेगी। और उसके बाद में क्या रहता है कि सर्टोली सेल्स रहती हैं, है ना, सर्टोली सेल्स मेम इसके अंदर जो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स है इन्हीं के अंदर क्या रहेगी, आपकी मेल जर्म सेल्स रहेगी जो कि आपके गेमेट बनाएगी, और दूसरी रहेगी Sertoli cells. Male germ cells तो आगे जाके गेमेट बना देती है, स्पर्म फॉर्म कर देती है, और सर्टोली सेल्स फर्दर क्या करती है, जो है न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाती है। उसके अलावा नेक्स्ट आता है आपका आउटसाइड द सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर आपको इंटरस्टिशियल टिश्यू मिलता है जहां पे लेडिग सेल्स रहती है। ये मेल हार्मोन रिलीज करती है जो कि एंड्रोजन रहता है। तो लेडिंग सेल, लेडिग सेल जो रहेगी आपकी वो क्या रिलीज करेगी, मेल हार्मोन एंड्रोजन, और जो आपकी सर्टोली सेल्स रहेगी वो क्या करेगी, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाती है। तो इस तरीके से क्या है आपके, आपके पास में ये सारा रहता है। और ये मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की एक आउटलाइन जो है वो आपको बता दी गई है। अब इसके आगे जो है नेक्स्ट हम देख लेते हैं द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब आप देखिए इसमें कि क्या क्या रहता है। मेल सेक्स एक्सेसरी डक्ट जो है आपके पास में कौन कौन सी हैं, है ना, ये है रेटेड टेस्टिस डक्ट, कौन सी रेटेड टेस्टिस, उसके बाद में वासा इफरेंसिया, वासा इफरेंसिया के बाद में एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस के बाद में वास डिफरेंस, और वास डिफरेंस फिर कहाँ खुलता है, यूरेथ्रा में, और यूरेथ्रा के बाद में पेनिस से होता हुआ बॉडी से बाहर चला जाता है। तो इसीलिए आपको कई बार क्या है पाथ ऑफ स्पर्म पूछ लिया जाता है क्वेश्चन में कि स्पर्म जो है वो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स में बनेंगे तो उसके बाद में वो आगे की तरफ कैसे ट्रेवल करते हैं और कि उनकी सीरीज क्या है। तो आपको बताना है सबसे पहले सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स जो है उससे फिर रेटेड टेस्टिस, रेटेड टेस्टिस के बाद में क्या बताया था, वासा इफरेंसिया, जो कि रेटेड टेस्टिस को किससे जोड़ती है, एपिडिडाइमिस से जोड़ती है। एपिडिडाइमिस के बाद में इनका कैपेसिटेशन किया जाता है, यानी कि इनको इस योग्य बनाया जाता है कि ये स्पर्म को, ये ओवम को फर्टिलाइज कर सके। फिर वहां से वास डिफरेंस, उसके बाद में इजेकुलेटरी डक्ट, और उसके बाद आता है आपका यूरेथ्रा। तो ये जो सारा रहता है आपका, ये एक पाथ है स्पर्म का, यानी कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, और फिर यूरेथ्रा से होता हुआ बॉडी से बाहर, तो ये रहता है। अब इन ग्लैंड्स का जो ग्लैंड्स मैंने बताया था आपका कि जो जो आपकी तीन ग्लैंड थी, सेमाइनल वेसाइकल थी, प्रोस्टेट ग्लैंड थी और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड थी। तो इनके अंदर क्या मिलेगा आपको, ये सेमाइनल प्लाज्मा रिलीज करती हैं जो कि जिसमें फ्रक्टोज, कैल्शियम और कुछ सर्टेन एंजाइम्स होते हैं। और जो बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड है वो मैंने आपको बताया था कि लुब्रिकेंट्स रिलीज करती हैं, यानी कि लुब्रिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ताकि जो कोपुलेशन का, कोपुलेशन के टाइम है उस टाइम फ्रिक्शन से फ्रिक्शनल डैमेज को कम किया जा सके। तो इसीलिए क्या होता है कि ये सारा प्रोसेस जो है वो आपको बता दिया गया है। तो इसके अंदर आगे देख लेते हैं कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में और क्या है। अब है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। मेल के बाद में आता है आपका female reproductive system. Male reproductive system में हमने देखा है कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है आपका वो उसके अंदर वन पेयर ऑफ टेस्टीज रहते हैं, उसके अलावा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से आपकी जो जर्म सेल्स हैं, जर्म सेल से आपके स्पर्म बनेंगे, सर्टोली सेल्स हैं, लीडिंग सेल्स हैं, और ये सारी चीजें हमने इसके अंदर देख ली हैं। तो अब बात बारी आती है फीमेल रिप्रोडक्स-, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो रहता है आपका वो इस तरीके से क्या रहता है, पूरा अरेंज रहता है। इसके अंदर आप देखिए कि ये जो आउटर वॉल है आपकी, ये किसकी वॉल है, ये यूट्रस की वॉल है। जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है यूट्रस उसका मेजर पार्ट रहता है। तो ये, ये पूरा जो है ये क्या है, यू-, यूट्रस है, है ना, ये पूरा क्या है यूट्रस, जहां पे बेबी जो है वो ग्रो करेगा। उसके बाद में ये जो बीच का पार्ट है जो कि नैरो पार्ट रहता है, इसको हम बोलते हैं सर्विक्स, और इस पूरे पार्ट को, कैनल को हम बोलते हैं सर्वाइकल कैनल। और सर्वाइकल कैनल जो है बाद में किसमें ओपन होती है, वजीना में। तो वजाइना जो है वो आउटर पार्ट रहता है, है ना, और सर-, सर्विक्स जो है वो मिडिल पार्ट रहता है। उसके अलावा आप देखोगे कि इसके अंदर सर्विक्स जो है आपका मिडिल पार्ट रहेगा और उसके ऊपर का पार्ट जो है वो यूट्रस है। तो यूट्रस, सर्विक्स एंड वजाइना, ये तीन तो ऊपर नीचे ऐसे पार्ट रहते हैं वर्टिकली सी। अब इसके अंदर आगे, आगे क्या आता है कि वन पेयर ऑफ ओवरीज यहाँ मिलेगी, ovary number one and ovary number two. तो इस तरीके से ये दो ओवरीज जो हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट रहती हैं और इन ओव-, ये ओवरीज इस यूट्रस से एक ट्यूब के थ्रू जुड़ जाती हैं और इस ट्यूब को हम बोलते हैं आपका जो फेलोपियन ट्यूब। इस ट्यूब को हम क्या बोलेंगे, फेलोपियन ट्यूब। तो ये जो ट्यूब है जो कि ओवरी को कलेक्ट कर, कनेक्ट कर रही है यूट्रस से, उस, उस ट्यूब को हम क्या बोलेंगे, फेलोपियन ट्यूब। इसके तीन पार्ट होते हैं। आउटर वाला जो एकदम ओवरी से बिल्कुल टच में रहता है, क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहता है, और इसके ऊपर ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं, इनको हम बोलते हैं फिम्ब्रे। ये एग कलेक्शन में काम में आती हैं, ठीक है ना। आपसे कई बार फिम्ब्रे के फंक्शन पूछ लेते हैं तो आपको बताना है कि ये एग कलेक्शन में काम में आएंगी। तो ये एग कलेक्शन में काम में आती है। उसके अलावा इसके ऊपर आप जाओ तो यहाँ पे जो बीच का पार्ट आता है, ये, ये वाला पार्ट जो है ये इन्फंडिबुलम है, बीच का पार्ट है वो एम्पुला है, और एम्पुला को यूट्रस से जोड़ने वाले पाथ को हम क्या बोलते हैं, इस्तमस। तो मोस्ट जो आपके ओवरी से अगर आप आओगे तो फिम्ब्री से आप इन्फंडिबुलम, इन्फंडिबुलम से एम्पुला, एम्पुला से इस्तमस, इस्तमस से फिर यूट्रस में। इस तरीके से एग जो है वो ट्रेवल करता हुआ आता है। जनरली एम्पुला वाला पार्ट जो रहता है, इस एम्पुला इस्तमस जंक्शन जहां पे ये दोनों मिलते हैं, इसी पार्ट के अंदर क्या है, फर्टिलाइजेशन अकर होता है। अब नेक्स्ट इसके अलावा चीजें आती हैं आपको, तो यूट्रस की लेयर्स रहती हैं। यूट्रस के अंदर ये आउटर लेयर है, है ना, यूट्रस के अंदर आपकी ये आउटर लेयर होगी, और तो ये मान लीजिए कि आउटर लेयर है, उसके बाद में ये मिडिल लेयर है, और उसके बाद में ये जो आपको फोल्डेड दिख रही है ये आपकी इनर मोस्ट लेयर है। तो जो इनर मोस्ट लेयर है आपकी, इसको हम बोलते हैं एंडोमेट्रियम। इनर मोस्ट लेयर को क्या बोलेंगे, एंडोमेट्रियम। जो मिडिल लेयर है जो कि मसल्स की बनी हुई है, कॉन्ट्रैक्शन करने में एबल है, उसको हम बोलते हैं मायोमेट्रियम। और आउटर जो मोस्ट लेयर रहती है उसको हम बोलते हैं पेरीमेट्रियम। तो पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम एंड एंडोमेट्रियम। जब मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है और उसके अलावा जो आपके पार्चुरेशन का प्रोसेस होता है, उसमें यूट्रस के अंदर स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन कोज होते हैं, और वो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो है वो किसके थ्रू कोज किए जाते हैं, जो मायोमेट्रियम वाला पार्ट है, यही मायो का मतलब है मसल्स, तो ये मस्कुलर पार्ट होता है यूट्रस का, और यही क्या करता है बाद में स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन कोज करता है। नेक्स्ट जो आता है इसके अंदर आपके वो आएगा, हाँ, तो इस तरीके से क्या है कि ये वाला पार्ट रहता है। आपको बस इतना ध्यान में रखना है कि ओवरी से वेजाइना तक आएंगे तो कौन कौन से पार्ट आते हैं बीच में। ओवरी से फिम्ब्रे, फिम्ब्रे एग कलेक्ट कर लेंगे, वो एग इन्फंडिबुलम में आएगा, इन्फंडिबुलम से एम्पुला, एम्पुला से इस्तमस, इस्तमस से यूट्रस, यूट्रस से होता हुआ फिर वो जो है आपके सर्विक्स, सर्वाइकल कैनाल के थ्रू होता हुआ वेजाइना में आ जाएगा। इस तरीके से क्या है कि ये अगर मान लो कि फर्टिलाइज नहीं हुआ तो ये, और ये इनर पार्ट जो होता है आपका एंडोमेट्रियम वाला, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल में इन्वॉल्व रहता है, जो इस तरह से फोल्डेड आपको दिखाई दे रहा है। इसके अंदर क्या क्या होगा, इसी पार्ट के अंदर क्या होगा, ये जो इनर मोस्ट पार्ट रहता है आपका, इसी पार्ट के अंदर जो म्यूकस और ब्लड की लेयर जो रहती है वो यहाँ पे रहती है, म्यूकस एंड ब्लड। और ये लेयर जो है ये मतलब जैसे 28 डेज का आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल है तो 14 डे लेयर जो है वो बढ़ती है, उसके बाद में शेड शेड ऑफ होने लग जाती है, और फिर एंड में अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो ये मेल्ट होके और बॉडी से बाहर आ जाती है। उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो ये था आपका, ये भी हम आगे पढ़ेंगे इसके अंदर ऐसे। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर आपको याद रहनी चाहिए कि इसके अंदर क्या रहता है। तो वन पेयर ऑफ ओवरी है, फेलोपियन ट्यूब के कौन कौन से पार्ट्स हैं, तो वो इन्फंडिबुलम है, एम्पुला है और इस्तमस है। फर्टिलाइजेशन कौन से पार्ट में होगा, तो एम्पुला इस्तमस जंक्शन जो है उसके अंदर होगा, और एम्पुला के अंदर भी आप बता सकते हैं। नेक्स्ट जो होगा आपका ये इसके अंदर फिर यूट्रस के अंदर कितनी लेयर हैं, तीन लेयर हैं। कौन कौन सी लेयर्स हैं, तो वो पेरीमेट्रियम है, उसके अलावा मायोमेट्रियम है और एंडोमेट्रियम है। और एंडोमेट्रियम इनर मोस्ट लेयर रहती है जो किससे बनी होती है, म्यूकस। और म्यूकस के अलावा क्या रहता है आपका, म्यूकस के अलावा और जो दूसरा आपका रहेगा वो कौन सा रहेगा, ब्लड। तो ब्लड और म्यूकस, इनसे क्या है ये लेयर बनी हुई रहती है। नेक्स्ट जो आता है आपका, इसमें आता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट्स आपको बताए गए हैं, तो इसके अंदर कौन कौन से हैं, तो देखो along with the pair of oviducts, oviducts होती है आपके पास में, ओवरी, ओवरी रहेगी, ओवरी है ना, तो ओवरी, फिर ओविडक्ट, फिर यूट्रस, फिर सर्विक्स, फिर वेजाइना। एक्सटर्नल जेनिटेलिया जो होते हैं वो स्किन फोल्डेड रीजन्स होते हैं, है ना, और मेमरी ग्लैंड भी जो होती हैं वो भी इसके अंदर पार्ट रहते हैं। ओवरीज जो होती हैं वो प्राइमरी femalesexorgan है, और ये भी टेस्टिज की तरह सिर्फ एग प्रोड्यूस ना करके, यानी कि फीमेल गैमेट प्रोड्यूस ना करके हार्मोन्स भी रिलीज करती हैं जो कि वुमन की हेल्थ के लिए जरूरी रहते हैं। तो ये जो होते हैं आपके देखो स्टेरॉइडल हार्मोन रिलीज करती हैं और साथ के अंदर फीमेल गैमेट जो है वो यहाँ से रिलीज करेंगे। ओवरीज जो होती हैं वो one of each side lower abdomen के अंदर दोनों साइड में सिचुएटेड रहती हैं। Ovaries connected to the uterus through the fallopian tube, और फेलोपियन ट्यूब के मैंने तीन पार्ट आपको बताए थे, वो आपको याद रहने चाहिए। इनफंडिबुलम है, उसके अलावा एम्पुला है और उसके बाद में इस्थमस है। और फेलोपियन ट्यूब जो है उसके थ्री मेजर पार्ट्स है, इनफंडिबुलम, एम्पुला और इस्थमस। तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो इसके अलावा आती है कि आगे जाके और किस किस तरीके से जो है गैमेटोजेनेसिस का प्रोसेस होगा और कैसे कैसे जो है ये सारी चीजें अकर होगी, तो वो अपन देख लेते हैं। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर आप देख लिए, इनफंडिबुलम के अंदर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जो कि फिम-, फिम्ब्रे होते हैं, मैंने बताया था आपको, और ये एग कलेक्शन में काम में आते हैं, ओवम कलेक्शन में, ठीक है। और उसके अलावा आपका आता है कि यूट्रस के अंदर तीन लेयर हैं, endometrium, myometrium, perimetrium. Myometrium is responsible for the contraction, endometrium जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल में इन्वॉल्व रहती है, पेरीमेट्रियम जो है वो मोस्ट आउटर लेयर जो है यूट्रस की वो है। इसके अंदर फीमेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया जो रहते हैं, मॉन्स प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा और लेबिया माइनोरा, और हाइमन मेम्ब्रेन रहती है और क्लाइट-, क्लाइटोरिस रहता है। ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया हैं जो, जो बॉडी के बाहर से जो है विजुअलाइज हो सकते हैं। इनके अंदर क्या होगा, ये स्किन फोल्डेड लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं, जिसको आप बोल सकते हो मॉन्स प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा है, है ना, और ये मेजर आउटर, अ, स्किन फोल्ड्स रहते हैं, ये इनर स्किन फोल्ड्स रहते हैं। हाइमन मेम्ब्रेन जो है ये इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर जो इसमें बताया जाता है कि जो वेजाइनल ओपनिंग है आपकी वो एक थिन मेम्ब्रेन से कवर अप रहती है और उस मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, हाइमन मेम्ब्रेन। और ये जनरली अन-, अ, मिसअंडरस्टूड किया जाता है कि हाइमन मेम्ब्रेन है वो फर्स्ट इंटरकोर्स के टाइम में, फर्स्ट सेक्सुअल एक्सपीरियंस के टाइम में डैमेज हो जाती है, इसीलिए हाइमन मेम्ब्रेन को फीमेल्स की वर्जिनिटी से जो है लिंक करके भी माना जाता है। लेकिन ये जो हाइमन मेम्ब्रेन रहती है ये क्या है, the hymen membrane is not An indicator of the previous sexual experience, क्योंकि ये क्या कर सकते हैं, जो एक्सरसाइज होती है जैसे साइकिलिंग है, लॉन्ग जंप्स हैं, जिम्नास्टिक्स हैं, इन सभी से क्या है ये हाइमन मेम्ब्रेन ऑटोमेटिकली डैमेज हो सकती है। तो ये जरूरी नहीं है कि फर्स्ट सेक्सुअल एक्सपीरियंस का इंडिकेटर हो, ये बाकी जो कुछ एक्सरसाइज हैं उनसे भी डैमेज हो सकती है। तो इसीलिए ये सारा, अ, बताया गया है, इसके अंदर ये रहता है। नेक्स्ट जो आता है आपका वो आता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर मेमोरी ग्लैंड्स। मेमोरी ग्लैंड्स के अंदर ये स्ट्रक्चर आपको ध्यान में रखनी है। इसी स्ट्रक्चर को अपन एक एक करके एक्सप्लेन कर लेते हैं। मैमल्स के अंदर क्या रहता है, वन पेयर ऑफ ब्रेस्ट जो है वो जो है मिलते हैं, यानी कि मेमोरी ग्लैंड जो है वो मिलेगी, और इनके अंदर ग्लैंडुलर टिश्यू मिलेंगे और साथ के अंदर आपके वेरिएबल अमाउंट ऑफ फैट यानी कि एडिपोज टिश्यू मिलेंगे। तो ग्लैंडुलर टिश्यू नाम से पता चल रहा है ये मिल्क सिक्रीट करेंगे, और जो आपके एडिपोज टिश्यू हैं इनकी एक लेयर ऊपर की तरफ ये मिलती है ऐसे, ये जो स्किन है इसके जस्ट नीचे क्या मिलेंगे आपको, ऐसे एडिपोज टिश्यू यहाँ पे इस तरीके से मिलेंगे। इसके अंदर क्या रहता है, ये, अ, निप्पल वाला पार्ट है आगे का ऐसे, और इसके ये ओपन करता है छोटी-छोटी ऐसी डक्ट्स में, ये डक्ट आगे जाती हैं ऐसे, और बाद में ये ऐसे लोब लाइक स्ट्रक्चर बनाती हैं ऐसे। तो ये तो है लोब्स और ये है डक्ट आगे वाला, ये क्या है लोब्स हैं और ये क्या है डक्ट है। तो अगर लोब्स जो हैं इनके अंदर मिल्क सिक्रीशन होगा और इनके अंदर की जो कैविटी रहती है उसके अंदर मिल्क ड्रॉप्स जो है वो स्टोर होके रहती हैं। अब आप देखेंगे कि लोब से ये डक्ट में आएगा, है ना, डक्ट से बाद में फिर लैक्टिफेरस डक्ट में आएगा आगे, और लैक्टिफेरस डक्ट जो रहती है आपकी वो लैक्टिफेरस डक्ट जो है फर्दर बाद में मिल्क को यहाँ से सिक्रीट कर दिया जाएगा जब बेबी इनको सक करेगा। इसके बाद में आता है रिब्स। ये पीछे वाले पार्ट जो होते हैं यानी कि जो ब्रेस्ट वाला एरिया है वो बेसिकली क्या है, रिब्स से अटैच रहता है, तो इसीलिए ये जो रिब्स हैं इस तरीके से ये सारी ये रिब्स हैं, और रिब्स के बीच में जो मसल है आपकी, इस मसल को हम क्या बोलते हैं, इंटरकोस्टल मसल। इंटरकोस्टल मसल जो है वो रेस्पिरेशन में भी इन्वॉल्व रहती है। तो ये स्ट्रक्चर जो है वो आपकी किसकी है, आपके मेमोरी ग्लैंड की। आप देखिए कि मेमोरी ग्लैंड की स्ट्रक्चर के अंदर आपने क्या-क्या पढ़ा है, तो वेरिएबल अमाउंट जो होता है ग्लैंडुलर टिश्यू यहाँ पे प्रेजेंट रहता है, और ग्लैंडुलर टिश्यू मेमोरी लोब्स बनाता है, मेमोरी लोब्स के अंदर एल्वियोलीज रहती हैं, और इन एल्वियोली के अंदर इन एल्वियोलीज और एरियोला जो रहता है इनके अंदर क्या रहेगा, जो मिल्क है वो सिक्रीट होके स्टोर होके रहेगा। और उसके बाद में क्या रहेगा कि the tubules of each lobes join together to form mammary duct, और मेमोरी डक्ट जो है आपकी वो बाद में आगे वाला पार्ट रहता है इसका, यहाँ पे भी ऐसे ऐसे बल्ज आउट सा पार्ट रहता है जिसको हम एम्पुला बोलते हैं, तो एम्पुला वाला पार्ट रहता है और फिर लैक्टिफेरस डक्ट के थ्रू होता हुआ ये जो मिल्क है ये बॉडी से बाहर आ जाता है। इस तरीके से ये रहता है। अब हम एक एक करके देख लेते हैं गैमेटोजेनेसिस का प्रोसेस, यानी कि किस तरीके से स्पर्म प्रोडक्शन हो रहा है और किस तरीके से ओवम प्रोडक्शन होता है, कौन कौन सी सेल्स उसमें इन्वॉल्व हैं और कौन कौन सी सेल उनमें से हैप्लॉइड हैं, कौन सी डिप्लॉइड है, ये चीज हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए ये जो स्ट्रक्चर बताई गई है ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का क्रॉस सेक्शन है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के इस स्ट्रक्चर में आप देखो तो आपको दिखाई देगा कि किस तरीके से यहाँ पे ये जो स्टार्टिंग में सेल्स मिलती हैं आपको ऐसे, ये स्पर्मेटोगोनियम सेल्स रहती हैं। स्पर्मेटोगोनियम सेल्स जो हैं वो नेचर में कैसी होती हैं, डिप्लॉयड होती हैं। स्पर्मेटोगोनियम कैसी होंगी आपके नेचर में टू एन रहती है। उसके बाद में बीच बीच में इस तरह की सेल्स प्रेजेंट रहती हैं जिनको हम सर्टोली सेल्स बोलते हैं। इनका काम न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाने का है। और उसके बाद में स्पर्मेटोगोनियम यानी कि टू एन से आपकी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनेगी और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से बाद में क्या बनेगी, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो इस तरीके से क्या है, यहाँ से ये बनती है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, फिर स्पर्मेटिड का फॉर्मेशन होगा और फिर स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होगा। तो इतना आपको ध्यान में रखना है कि इनके अंदर से इनका इनका सीरीज क्या है। जैसे स्पर्मेटोगोनियम है उससे आप प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाएंगे, प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से स्पर्मेटिड और जोआ। अब हम देख लेते हैं कि इनमें से जो इनकी वो रहती है कि कौन सा डिप्लॉयड है और कौन सी सेल हैप्लॉइड है, तो वो देख लीजिए। सबसे पहले क्या होगा, स्पर्मेटोगोनिया। स्पर्मेटोगोनिया जो है यानी कि नीचे वाली सेल है, ये क्या है, टू एन है, यानी कि डिप्लॉयड है। इससे जो प्राइमरी ऊसाइट बना है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो बने हैं ये वाले, ये भी क्या है, टू एन है, ये भी क्या है, डिप्लॉयड है। अब यहाँ पे मियोसिस होता है। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के अंदर मियोसिस होगा और उससे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स का फॉर्मेशन होगा, और इससे फिर टू एन से क्या बन गया, एन बन गया। अब आगे एन ही चलेगा। अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से आप स्पर्मेटिड बना दीजिए और उसके बाद में स्पर्म का फॉर्मेशन जो है एंड में हो जाता है। स्पर्म यानी कि स्पर्मेटोजोआ, ये जो है ये फ्री हो जाते हैं और इनकी स्ट्रक्चर भी हम आगे वाली स्लाइड में देखेंगे। तो इस तरीके से क्या रहता है, सर्टोली सेल्स जो होती हैं वो ग्रोइंग स्पर्म्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाती हैं और उसके बाद में मैच्योर स्पर्म जैसे ही बन जाते हैं वो यहाँ से रिलीज अप हो जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये देखिए स्पर्मेटोजेनेसिस के अंदर क्या रहेगा, स्पर्मेटो, ये देखिए टेस्टीज के अंदर जो प्रोसेस होता है आपका, जहां पे स्पर्म प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, प्रोड्यूस स्पर्म, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है ना। ये प्यूबर्टी पे स्टार्ट होता है, यानी एक सेक्सुअल एज को अटेन करना पड़ता है, उसके बाद में स्टार्ट होता है, जो कि मेल के अंदर आपकी 12 से 14 साल के आसपास रहती है। The spermatids are transform into spermatozoa और उस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस, है ना। आप पीछे चलिए, देखिए स्पर्मेटोजोआ स्पर्मेटिड। देखिए ये पहले क्या बन रहा है, ये स्पर्मेटिड बन रहे हैं, स्पर्मेटिड जो है अटैच हैं, जैसे ये रिलीज हो जाते हैं ये क्या बन जाते हैं, स्पर्मेटोजोआ। अब आप आगे जाइए, यहाँ पे देखिए तो इस तरीके से आप देखेंगे तो ये स्पर्मेटो मियोजेनेसिस है। मियोजेनेसिस का मतलब होता है कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से स्पर्म जो होते हैं उनका बाहर निकलना, उसको हम बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। दस है ना, spermatids are transformed into spermatozoa by the process called the spermiogenesis. After spermiogenesis अब ये इनकी हेड जो है ये एम्बेडेड रहती है इस तरीके से, है ना, सर्टोली सेल्स में, ताकि न्यूट्रिशन मिल सके, और फाइनली रिलीज हो जाते हैं। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, स्पर्मिएशन। यानी कि सर्टोली सेल से, है ना, जो सर्टोली सेल्स है, मान लीजिए ये सर्टोली सेल है, यहाँ पे स्पर्म जो है इसके अंदर ऐसे चिपके हुए हैं, ऐसे ये स्पर्म्स यहाँ पे इस तरीके से चिपके हुए हैं। तो आप ध्यान से देखेंगे अब ये स्पर्म यहाँ से रिलीज हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, तो उस केस में उस प्रोसेस को हम बोलेंगे स्पर्मिएशन, है ना। अब इनका हार्मोनल कंट्रोल कैसे कैसे होता है, कौन कौन से ऐसे हार्मोन हैं जो कि स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को फास्टन कर सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे ध्यान से, सबसे पहले क्या होगा कि जो आपका हाइपोथैलेमस वाला पार्ट रहता है, हाइपोथैलेमस वाला पार्ट यानी कि जो ब्रेन के अंदर पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर वाला पार्ट रहता है, वो रिलीज क्या करता है, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। ये आपके पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या करेंगे, फोर्स करेंगे ताकि ये क्या रिलीज करे, एलएच और एफएसएच रिलीज करे। एलएच यानी कि लुटिनाइजिंग हार्मोन, एफएसएच यानी कि फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये हार्मोन डायरेक्ट चले जाते हैं, ये लेडिग सेल के पास में जाता है एलएच, और लेडिग सेल को क्या बोलता है कि आप एंड्रोजन को रिलीज करिए। एंड्रोजन जो होता है वो मेल हार्मोन होता है, यानी कि टेस्टोस्टेरोन होता है, और एफएसएच वाला जो हार्मोन रहता है ये डायरेक्ट चला जाता है आपके यहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में। अब यहाँ पे जाने के बाद में ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, यानी कि स्पर्म प्रोडक्शन को ये क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। और सर्टोली सेल्स यहाँ भी क्या करेगी कि ग्रोइंग स्पर्म्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाएगी। तो इस तरीके से क्या है कि ये आपको इतना, आ, ये लर्न कर लेना है कि एलएच जो है वो किन पे एक्ट करता है और एफएसएच जो होता है वो किन पे एक्ट करता है। तो एलएच जो है वो बेसिकली आपके लेडिग सेल पे एक्ट करता है, एफएसएच जो है वो आपके फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन है और ये स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को फास्टन कर देता है। नेक्स्ट जो आता है आपका वो स्पर्म की स्ट्रक्चर आती है। इसके अंदर इतना ज़्यादा कुछ इसमें खास है नहीं, इसके अंदर हेड वाला पार्ट है, बीच का पार्ट मिडिल पार्ट, ये वाला पार्ट है मिडिल पार्ट, ऊपर का पार्ट है ये हेड पार्ट है और नीचे का पार्ट है ये टेल वाला पार्ट है। तो head, middle piece and tail. Head जो होता है उसके अंदर एक कैप लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसको हम बोलते हैं एक्रोसोम। तो एक्रोसोम का काम क्या होता है कि इसके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं, इसके अंदर लाइटिक एंजाइम्स होते हैं जो कि एग, एग, एग की ऊपर की लेयर्स को, जो कोरोना रेडिएटा और वो जो लेयर्स रहती हैं उनको क्या करना, उनको क्या करते हैं, उनको डैमेज करने में, उनको पेनेट्रेट करने में काम में आता है। तो एक्रोसोम जो है वो पेनेट्रेशन में हेल्प करेगा।
एग पेनिट्रेशन में। उसके अलावा यहाँ पे ये मेन न्यूक्लियस रहता है जो कि हैप्लॉइड रहता है। यहाँ पे ये न्यूक्लियस जो है वो एन है, यानी कि हैप्लॉइड है, इसमें एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होंगे। उसके अलावा ये नेक वाला पार्ट है, नेक वाले पार्ट के नीचे आपको मिडिल पीस मिलेगा जिसके ऊपर जिग जैग मैनर के अंदर ढेर सारे माइटोकॉन्ड्रिया अरेंज रहते हैं, जो कि स्पर्म की एनर्जी का सोर्स है, जो उसको स्विमिंग के लिए चाहिए। अब उसके बाद में आता है आपका टेल वाला पार्ट। टेल के अंदर क्या रहता है, ये जो पार्ट रहता है ये डायरेक्शन प्रोवाइड करना करवाने में और स्विमिंग में स्पर्म को हेल्प करेगा। तो ये सारे पार्ट जो हैं वो इसके अंदर रहते हैं। ऊजेनेसिस का प्रोसेस देख लीजिए। ऊजेनेसिस का प्रोसेस आप देखेंगे तो इसके अंदर भी आपको क्या मिलेगा, ऊजेनेसिस के प्रोसेस में जैसे हमने स्पर्मेटोजेनेसिस देखा था वैसे ही ऊजेनेसिस का प्रोसेस है। ये जो डाइसेक्शन है ये ओवरी का है, और ओवरी के अंदर आप देखिए, ओवरी के अंदर ये जो स्टार्टिंग में प्राइमोडियम फॉलिकल्स रहती हैं, जैसे ही एफएसएच हार्मोन आता है फॉलिकुलर का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है। Primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle. और जैसे ही टर्सरी फॉलिकल मैच्योर होके बन जाती है उसके बाद में ये इसके अंदर आपको ये, ये बड़ा बड़ा सा दिखाई देगा, मून लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगी, जिसको हम बोलते हैं एंट्रम। तो एंट्रम यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। जैसे ही एंट्रम बनेगा उसके अंदर से एक छोटा सा एग जो है वो ओवम जो है वो रिलीज कर दिया जाएगा। तो टर्सरी फॉलिकल में से क्या रिलीज हो जाता है, ओवम रिलीज हो जाता है। और ये हार्मोन यहाँ पे आता है एलएच हार्मोन। उसके बाद में आता है ये, इसमें जब इस टर्सरी फॉलिकल में से और एक छोटा सा एग बाहर निकल जाता है तो फिर ये आपके जो है आप कार्पस लूटियम और इन सब में कन्वर्ट हो जाता है। तो कॉर्पस लूटियम में कन्वर्ट हो गया, कॉर्पस लूटियम फर्दर और ज्यादा डिग्रेड हो जाती है और कार्पस एल्बिकेंस का फॉर्मेशन कर देती है। ये, ये डिग्रेडिंग कार्पस लूटियम जो होती है ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज कर देती है, जो कि प्रेगनेंसी के अंदर जो है वो हेल्प करते हैं। तो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो रिलीज कर दिए जाते हैं आपके, अ, जो डेवलप जो डिग्रेडिंग कार्पस लूटियम है उनसे, ताकि जो इनर जो लेयर है, अब हम देखेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर, तो जो एंडोमेट्रियम की लेयर जो ब्लड और म्यूकस से बनी हुई है वो मेंटेन रहे, क्योंकि वो, अ, जो डेवलपिंग जो एम्ब्रियो होगा उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में काम में आएँगे। तो इस तरीके से ये सारा सेटअप रहता है। इसके अंदर आपको इतना याद रखना है कि ओवरी, ओवरी जो है लिगामेंट से जहाँ पे जुड़ी रहेगी वो ये लिगामेंट है। इसके अंदर आप देखो तो प्राइमोडियम फॉलिकल, उसके बाद में ये, उसके बाद में ये, उसके बाद में ये, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। टर्सरी के अंदर एंट्रम दिखेगा, एंट्रम जैसे दिखेगा उसके बाद में एलएच हार्मोन के इफेक्ट में आके ओवम रिलीज हो जाता है। और फिर जो बाकी स्ट्रक्चर बचती है खाली, और इसको हम बोलते हैं जो corpus luteum. Corpus luteum degrading corpus luteum क्या रिलीज करता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करता है, जो कि फर्दर बाद में आपके क्या होते हैं, डिग्रेड हो जाते हैं धीरे धीरे।
तो ये है आपका प्रोसेस। आगे चलिए ऊजेनेसिस में देखिए क्या होगा। सबसे पहले क्या बनेंगे, ऊगोनिया बनेंगे। ऊगोनिया जो होते हैं आपके वो क्या होते हैं, टू एन होते हैं, है ना। ये क्या होंगे, डिप्लॉयड होंगे, टू एन होंगे। और टू एन से फिर माइटोसिस ही होगा तो प्राइमरी ऊसाइट भी क्या होंगे, टू एन होंगे। अब यहाँ पे फर्स्ट मियोटिक सेल डिवीजन होता है और वो हो जाता है प्रायर आपका जो बर्थ रहता है उसके अंदर अरेस्ट हो जाती है सेल्स ऐसे। तो यहाँ पे जो बनेगा, यहाँ पे मियो, मियोसिस हो रहा है, तो इसीलिए सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट एन बनेगी और ओवम जो है आपका वो भी एन बनेगा। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से जब, जब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट और ओवम बनते हैं तो उस केस के अंदर अनइक्वल सेल डिवीजन यहाँ पे देखा गया, देखा जाता है कि जैसे इस सेल से जो दो सेल बनी है वो एक सेल साइज में छोटी सी है और दूसरी सेल साइज के अंदर क्या है, बड़ी है। इसी को अनइक्वल सेल डिवीजन बोलते हैं। ये इसलिए किया गया है ताकि एग का साइज जो है वो लार्ज किया जा सके, इसके हिस्से का जो साइज था वो भी इस, इसको दे दिया। अब इससे जब और ज्यादा आगे जाके सेकंड मियोटिक सेल डिवीजन होगा तो उस केस के अंदर आपकी सेकंड पोलर बॉडीज बन जाएगी और मेन जो है बड़ा ओवम का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसमें बस इतना ध्यान में रखना है कि देखो जहां पे प्राइमरी प्राइमरी ऊसाइट है या प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है वहां तक टू एन चलेगा। उसके बाद जो है सेकेंडरी ऊसाइट और सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में हमेशा क्या चलता है, एन चलता है, हैप्लोइड होते हैं। उनमें क्रोमोसोम नंबर जो है वो आपके 23 होंगे और उसके ऊपर जो है आपके क्रोमोसोम नंबर 46 होंगे, ये रहता है। अब ऊजेनेसिस का हार्मोनल कंट्रोल देख लेते हैं कि कैसे कैसे होता है। आपकी बॉडी के अंदर जो हाइपोथैलेमस वाला पार्ट रहता है वो गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन रिलीज कर देता है और ये गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन ये जीएनआरएच रिलीज कर देता है। जीएनआरएच जो होता है आपका वो वापस जाता है आपके पिट्यूटरी, एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में, और एंटीरियर पिट्यूटरी जो रहती है उसके बाद में ये क्या रिलीज करेगी, ये फर्दर में एलएच और एफएसएच रिलीज कर देती है, एलएच और एफएसएच। तो ये जो होते हैं एलएच, उसके बाद में ओवुलेशन हो जाता है। ओवुलेशन होने के बाद में जो है ओवरी ये सारी स्ट्रक्चर बनने लग जाएगी। ये देखिए primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, यहाँ पे ओवुलेशन हो चुका है। ये कार्पस लूटियम है और ये, ये कौन कौन से हार्मोन रिलीज करती है, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन। तो ये रिलीज करेगी, वापस से फीडबैक आएगा इसके पास में कि रिलीज हो चुकी है। तो इस तरीके से जो रेगुलेशन होता है इसका, ये अप एंड डाउन बॉडी के अंदर होता रहता है। हाइपोथैलेमस हमेशा जीएनआरएच रिलीज करेगा, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, उसका में एफएसएच और एलएच, और उसके बाद में क्या होता है आपके एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन वगैरह जो भी हार्मोन रहते हैं वो सारे यहाँ पे रिलीज होते हैं। अब हम देख लेते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल को। मेंस्ट्रुअल साइकिल जो रहता है आपका वो 28 डेज का जनरली माना जाता है। किसी फीमेल्स के अंदर ये 20 डेज का भी हो सकता है और कई फीमेल्स ऐसी होती हैं जिनमें 2 मंथ का मेंस्ट्रुअल साइकिल भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि जो फीमेल टू फीमेल वेरी करता है। तो आप देखिए कि जो नीचे नीचे की जो हमने ये, ये बनाया था उस टाइम में जब एंडोमेट्रियम बनाई थी, यानी कि जो मोस्ट इनर, इनर लेयर जो इस तरीके से थी ऐसे, उस इनर के बारे में ही हमें इसमें पढ़ना है, इस तरीके से रहती है। तो ये जो आपको दिखाई गई है ये क्या है, एंडोमेट्रियम की लेयर है, ये, ये एंडोमेट्रियम है इस तरीके से ये रही। तो इसकी जो थिकनेस होती है वो जब आपके जैसे ओवुलेशन हो गया, उसके बाद में यहाँ हो गया, तो यहाँ पे मैक्सिमम थिकनेस होगी। लेकिन जैसे ही आप आप देखोगे कि इनिशियल टाइम में जब ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है, मेंसेस होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि बिना फर्टिलाइजेशन के जो एंडोमेट्रियम की लेयर है जो म्यूकस और ब्लड से बनी हुई है, वो क्या है आपकी मेल्ट होके और बॉडी से बाहर निकलने लग जाती है। तो इस प्रोसेस को एक तरह से यूट्रस अपने आप को क्लीन करता है और ये प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं मेंसेस। ये स्टार्टिंग के एक से पांच दिन तक ब्लीडिंग होगी, उसके बाद में सिक्स डे से लेके और थर्टींथ डे तक जनरली ये माना जाता है कि प्रोलिफरेशन फेज होती है, जिसमें जो प्राइमरी फॉलिकल है वो सेकेंडरी में, सेकेंडरी जो है वो आपकी टर्सरी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और यहाँ पे आपको एक मून लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी, यानी कि टर्सरी फॉलिकल बन चुकी है। अब टर्सरी फॉलिकल से ये छोटा सा एग रिलीज होगा, तो ये होता है आपका जनरली थर्टींथ डे के आसपास। तो एग ओवुलेशन के टाइम में आप देखेंगे तो ये थर्टींथ डे पे हो गया। उसके बाद में जो खाली बचा था उसको मैंने क्या बताया था, कॉर्पस लूटियम। ये कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन रिलीज करता है। फिर बाद में मैच्योर कॉर्पस लूटियम, फिर कार्पस एल्बिकेंस और फिर डिग्रेड हो जाता है। अब यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि हार्मोन्स कौन-कौन से इसमें इन्वॉल्व रहते हैं। तो आप देखिए ओवरी से रिलेटेड हार्मोन कौन-कौन से हैं, ईस्ट्रोजन है, उसके अलावा आपका इनहिबिन हार्मोन है, ठीक है, ईस्ट्रोजन है और इनहिबिन हार्मोन है, ये दो हार्मोन आपके ओवरी से रिलेटेड है। अब इन जो आपका लेवल रहेगा इसका, ईस्ट्रोजन का लेवल जो है वो देखिए यहाँ पे पीक पे रहता है, है ना, बाद में भी इतना हुआ था लेकिन इससे ज्यादा ये है, तो ईस्ट्रोजन का लेवल पीक पे है। इधर देखिए आप जो पिट्यूटरी ग्लैंड से आपने रिलीज किए हैं, एफएसएच का लेवल पीक पे है और एलएच का लेवल भी पीक पे है। तो एलएच, एफएसएच और एस्ट्रोजन इनका लेवल जो है वो ओवुलेशन के दिन जहां पे ओवम रिलीज हो रहा है, है ना, यहाँ से टर्सरी फॉलिकल से जब ओवम रिलीज हो रहा है तो उस टाइम ये तीनों हार्मोन्स का लेवल जो है वो क्या रहता है आपका पीक पे रहता है। और उसके बाद प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो कॉर्पस लूटियम रिलीज करती है, इसलिए जो प्रोजेस्ट्रॉन की जो लाइन रहेगी, है ना, ये लाइन जो रहेगी आपके देखो ये रही, ये प्रोजेस्ट्रॉन है, तो ये लाइन जो है ये आपकी कॉर्पस लूटियम बनने के बाद में आएगी। यहाँ तक ये देखो बिल्कुल डाउन चल रही है, तो इस तरीके से पूरा रहता है। तो ये है आपका कौन सा मेंस्ट्रुअल साइकिल। मेंस्ट्रुअल साइकिल में आपको ये देखना है कि कौन कौन सा पीरियड जो है, एग कब अवेलेबल रहेगा, एग तो थर्टींथ डे से लेके और एटीन्थ डे के या फिर ट्वेंटीथ डे तक जो है वो अवेलेबल रहता है आपकी फेलोपियन ट्यूब में, लेकिन उसके बाद अवेलेबल नहीं होता और साथ में थर्टींथ डे से पहले ही अवेलेबल नहीं होता क्योंकि ओवुलेशन ही नहीं हुआ है। इसीलिए क्या होता है, ये जो समय है ये क्या है आपका सेफ पीरियड है। उसके बाद में इसके आगे का जो टाइम आता है, जब यहाँ से देखिए ये डाउन होने लग जाता है, तो ये भी जो टाइम होता है ये भी क्या होता है, सेफ पीरियड होता है। तो प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए जो होता है इस जो ड्यूरेशन है, इस ड्यूरेशन के अंदर आपको सजेस्ट किया जाता है ताकि आप सेक्सुअल इंटरकोर्स करें। नेक्स्ट आता है आपका फर्टिलाइजेशन। जैसे ही जो स्पर्म रहता है आपका वो किससे मिलेगा, एग से मिलेगा। तो अब देखिए यहाँ पे एग जो होता है वो एक पोलर बॉडी बना दी इसने, है ना, यानी कि इसके अंदर जो मैंने पीछे आपको देखो बताया था, जो सेकंड मियोटिक डिवीजन होता है ना एग के अंदर, ये वाला, तो सेकेंडरी oocyte से जब ओवम और सेकेंडरी पोलर बॉडी बनती है, ये बनेगी कब, जब स्पर्म जो है वो इसके पास में आ जाएगा, स्पर्म फ्यूज हो जाता है, उसके बाद ये डिवीजन होगा, तब ओवम का फॉर्मेशन होता है। तो आप देखिए सेकेंडरी oocyte जो है वो ये देखिए यहाँ पे ये रही, ये आपकी सेकेंडरी oocyte है, इससे ओवम बनाना है। तो कैसे बनेगा, सेकेंडरी oocyte से जैसे ही स्पर्म आके जुड़ता है तो यहाँ पे मियोटिक स्पिंडल बन जाता है और अनइक्वल सेल डिवीजन यहाँ पे हो जाता है। तो ये इसके अंदर रहता है, यहाँ पे लेयर्स रहती हैं, इनके बीच में प्री वाइटेलाइन स्पेस होता है। और अब देखिए जैसे ही स्पर्म जो है इससे आके एग से फ्यूज होता है, स्पर्म का जो ऊपर वाला पार्ट होता है जो मैंने बताया था आपको, जिसके अंदर लाइटिक एंजाइम्स रहते हैं, यानी कि एक्रोसोम वाला पार्ट होता है, वो यहाँ पे आके इन, इसकी जो आउटर लेयर्स होती हैं उनको डिग्रेड करने लग जाता है, है ना, उनको पेनिट्रेट करने की कोशिश करता है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्रोसोम, एक्रोसोम रिएक्शंस। दूसरा आता है कि जैसे ही जोना पेलुसिडा तक पहुंच जाता है, उसके बाद में स्पर्म एग जो होता है उसकी बाइंडिंग हो जाती है, है ना, और स्पर्म एग का जो है वो फ्यूजन हो जाता है। और फिर जैसे ही एक स्पर्म जाके फ्यूज कर देता है, बाकी जितने भी स्पर्म्स इस एग के चारों तरफ रहेंगे उनकी एंट्री ब्लॉक हो जाती है, यानी कि सिर्फ एक स्पर्म जो होता है वो ही एक एग को फर्टिलाइज कर सकता है। अदरवाइज जो है वो आपकी जो प्लोइडी रहती है, यानी कि set of number of chromosomes हैं जो डेवलपिंग ऑर्गेनिज्म है, वो आपके डिफरेंट हो जाएंगे। तो इसीलिए क्या है, एक क्रोमोसोम नंबर कांस्टेंट रखने के लिए यानी कि पॉलीस्पर्मी को हमें ब्लॉक करना पड़ेगा, और इसको ब्लॉक जो है वो बाद में ऐसे कर, कर दिया जाता है। नेक्स्ट जो आता है आपका इसमें फर्टिलाइजेशन के बाद में इम्प्लांटेशन आता है। देखिए यहाँ पे ओवुलेशन हुआ था ओवरी से, उसके बाद में स्पर्म आए, एक स्पर्म ने फर्टिलाइज कर दिया, उसके बाद में ये फर्टिलाइज जाइगोट बना था, और ये जाइगोट जो है उसके अंदर एक सेल से देखो दो सेल बन जाएंगी, ये देखिए फर्स्ट क्लीवेज दो, दो सेल बन जाएंगी, दो सेल से बाद में आपके चार सेल बन जाएंगी, दो से चार, चार से फिर आठ सेल बन जाएगी, है ना, अनकम्प्लीटेड मोरुला, फिर एट, आठ, आठ सेल से जो है फिर सिक्सटीन, फिर सिक्सटीन से थर्टी टू, तो थर्टी टू सेल स्टेज के अंदर आपको ये स्ट्रक्चर दिखाई देगी। अब इस स्ट्रक्चर के अंदर क्या रहता है, ब्लास्टोसिस्ट की जो स्ट्रक्चर होती है वो इस तरीके से रहती है, इसका इनर सेल मास जो है वो इस तरीके से रहेगा, और अंदर की तरफ जो है इसके अंदर यहाँ पे आपके ट्रोफोब्लास्ट सेल्स रहती है ऐसे। तो ये जो ट्रोफोब्लास्ट सेल्स हैं यही यूट्रस की लाइनिंग जो रहती है आपकी, उस यूट्रस की लाइनिंग से क्या हो जाएंगे, मैच हो जाएंगे। तो ये जो पिंक कलर में आपको शो की गई है ये क्या है, यूट्रस की लाइनिंग है, और इस यूट्रस की लाइनिंग से आप देखते हो तो फर्टिलाइज, फर्टिलाइज जो एग रहता है वो देखो ये ट्रोफोब्लास्ट सेल्स हैं और ये इनर सेल मास है। Inner cell mass further converted to the embryo, और जो ट्रोफोब्लास्ट सेल्स होता है वो आपका कनेक्शन बनाता है मदर की बॉडी और फीटस के बीच में। फिर आता है प्रेगनेंसी एंड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। तो जैसे ही वो जो कनेक्शन बनता है, यहाँ पे आप देखिए कि प्लेसेंटल, ये यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनती है जिसको हम बोलते हैं प्लेसेंटा। प्लेसेंटा के अंदर छोटी छोटी विलाइज विलीज रहती हैं जिनको हम प्लेसेंटल विलीज बोलते हैं। और ये फीटस का जो अम्बिलिकल कॉर्ड है, जहाँ से मदर से फीटस जो है वो कनेक्ट रहता है, और ये फीटस है, और उसके अंदर यहाँ पे आपके योक सैक भरा रहेगा कैविटी के अंदर, और ये यूट्रस की कैविटी है पूरी, ये देखिए इनर लेयर है पूरी, है ना। और इसके जो सर्विक्स वाला पार्ट होता है यहाँ पे क्या है, प्लग लग जाता है, म्यूकस का प्लग लग जाता है, और ये प्लग जो है ये डिलीवरी के टाइम ही क्या होता है, ओपन होता है। तो ये बेबी को बाहर की तरफ आने से क्या करता है, स्टॉप करता है एक तरह से। तो ये जो है आपका प्लेसेंटा, प्लेसेंटा यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनती है उसको बोलते हैं, और ये जो बीच में कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर है जो कि जिसको हम नाल भी बोलते हैं जनरल लैंग्वेज में, वो आपके क्या रहती है, वो आपके अम्बिलिकल कॉर्ड रहती है। इसके अंदर वेसल्स रहती हैं, सारा खाना पीना जो होता है एम्ब्रियो वो मदर की बॉडी से इस प्लेसेंटा के थ्रू लेता है। नेक्स्ट जो आता है वो आता है आपका हॉर्मोन्स कौन कौन से हैं प्रेगनेंसी के अंदर। तो आप देखिए फर्स्ट जो तीन महीने हैं, सेकंड तीन महीने हैं और थर्ड तीन महीने हैं, यानी कि हमने फर्स्ट ट्रिमेस्टर, सेकंड ट्रिमेस्टर और थर्ड ट्रिमेस्टर इसके अंदर देख लिया है। तो इसमें आप देखिए कि ये मंथ है यहाँ पे nine month, one two three four five six seven eight nine. यहाँ पे स्टार्टिंग का मंथ जो होगा उसमें एच सी जी हार्मोन जो होता है, यानी कि प्लेसेंटा रिलीज करता है एच सी जी हार्मोन, वो उसका लेवल आपको अप मिलेगा। बाद में धीरे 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 करके आपके ईस्ट्रोजन हार्मोन जो रहता है और प्रोजेस्टेरोन जो होता है, ये दोनों प्रेगनेंसी मेंटेन करने के अंदर हेल्प करते हैं। सबसे ज्यादा ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन लेवल जो आपको मिलेगा वो आपको नाइन मंथ के आसपास मिलेगा, और स्टार्टिंग के अंदर जो फर्स्ट सेकंड मंथ होता है उसमें एच सी जी का लेवल जो है वो आपको मिलता है। जो प्रेगनेंसी किट्स आती हैं वो जनरली एच सी जी बेस्ड ही आती हैं, जिनमें एच सी जी को यूरिन में टेस्ट कर लिया जाता है तो उससे प्रेगनेंसी का पता लग जाता है। तो ये रहता है पूरा। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में क्या होगा, फर्स्ट साइन जो होता है ग्रोइंग फीटस का वो रहता है उसका हार्ट बन जाता है फर्स्ट मंथ के बाद में। तो हार्ट बीट जो होती हैं उनको आप स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। उसके बाद में जो सेकंड मंथ है उसके अंदर उसके लिम्स यानी कि हाथ पैर और डिजिट्स यानी कि उनकी फिंगर्स वगैरह बननी स्टार्ट हो जाती है। By the end of the twelve week, twelve week के यानी कि लगभग तीन महीने के बाद में मेजर ऑर्गन्स जो होते हैं उनकी बॉडी के बन जाते हैं, एक्सटर्नल जेनिटेलिया बन जाते हैं, यानी कि आप सेक्स डिटर्मिनेशन कर सकते हो, बट that is बैंड, है ना, वो बैंड रहता है। उसके अलावा नेक्स्ट जो आता है आपका वो आता है कि लिम्स वगैरह बन गए, फिर मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है, है ना, during the fifth fifth month के आसपास धीरे धीरे बेबी जो है वो मूव करना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो आता है वो आता है by the end of the twenty four weeks, यानी कि सिक्स मंथ के बाद में जो हेयर्स आ जाते हैं, आईलिड्स होती हैं, ये जो ऊपर की आईलिड्स होती हैं, ये दोनों आईलिड एक दूसरे से सेपरेट हो जाती हैं।
और नाइन मंथ के आसपास जो है फीटस जो है फुली डेवलप हो जाता है और उसके बाद में बॉडी से बाहर आ जाता है। नेक्स्ट जो आता है आपका, ये आता है कि पार्चुरेशन यानी कि बेबी का बॉडी से बाहर निकलना। तो मदर की बॉडी के अंदर जो बेबी है वो कौन कौन से हार्मोन के इफेक्ट में वहां से बाहर निकलेगा, तो उसको उसको लेके देख लीजिए। सबसे पहले क्या होता है, जैसे ही नाइन मंथ पूरे हो जाते हैं तो प्लेसेंटा जो है वो स्ट्रियोल रिलीज कर देता है और ये जाते हैं आपके, ये ऑक्सीटोसिन के लेवल को प्रमोट करेंगे। पिट्यूटरी ग्लैंड को बोलेंगे कि भैया आप जो है अब ऑक्सीटोसिन रिलीज करिए। ऑक्सीटोसिन जो होता है स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन यानी कि फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्सेस जो होते हैं उनको प्रोवोक कर देता है। इसकी वजह से क्या होगा, जो फीटल यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, बार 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 वो जो बेबी है वो बाहर की तरफ फिर उसको पुश किया जाएगा। नेक्स्ट आता है कि अब देखिए जब तक प्लेसेंटा है उसने क्या किया, प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज कर रहा है। तो प्लेसेंटा उस टाइम में क्या करता है, नॉर्मल लेवल में नाइन मंथ तक क्या चल रहा था कि प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज हो रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज हो रहा है तो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन आप यहाँ पे देख रहे हैं। यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है कि स्ट्रॉन्ग यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस यहाँ पे हो जाते हैं और उसके बाद में ये यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन रिस्पॉन्सिबल होते हैं फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्सेस के लिए, यानी कि बॉडी से बेबी का जो है बाहर आना उससे रिलेटेड रहते हैं ये। और आप देखेंगे कि फीटस जो होगा वो रिलीज क्या करेगा, प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज करेगा और ये ऑटोमेटिक जो है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को कोज करेंगे, ऐसा होता है। लेकिन नॉर्मली जैसे पिट्यूटरी ग्लैंड से अगर ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज हो रहा है तो ये किसको इनिबिट कर रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन को। पर प्रोजेस्ट्रॉन तो प्रेगनेंसी कंटिन्यू करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये जो प्रोजेस्ट्रॉन है उसका लेवल डाउन हो जाएगा और डाउन होने की वजह से फिर क्या है, ये ये प्रोसेस इनिबिट हो जाएगा, है ना, ये यानी कि यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन इनिबिट नहीं होंगे और ये प्रोजेस्ट्रॉन का इफेक्ट जो है वो इनिबिट हो जाएगा और अल्टीमेटली ये क्या करेगा, इसको पूरे को बेबी जो है उसको बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से क्या रहता है, ये पूरा प्रोसेस है। इसके अंदर जो लास्ट आता है वो आता है लैक्टेशन। तो प्रोलैक्टिन हार्मोन जो होता है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। जो फर्स्ट मिल्क आता है उसको हम बोलते हैं कोलेस्ट्रम और इसके अंदर एंटीबॉडी जो होती है वो होती है आईजीए एंटीबॉडी। मिल्क जो होता है मदर मिल्क, उसके अंदर कौन सी एंटीबॉडी होती है, आईजीए एंटीबॉडी रहती है। तो इस पूरे को दोबारा समझ लेते हैं। सबसे पहले क्या होगा, नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, प्लेसेंटा क्या रिलीज कर रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज कर रहा है। फीटस क्या रिलीज कर रहा है, प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज कर रहा है, एंड के अंदर जाके करेगा। प्लेसेंटा रिलीज कर रहा है प्रोजेस्ट्रॉन, तो ये प्रेगनेंसी मेंटेनेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है और यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन नहीं होने देता। लेकिन जब at the time of delivery का टाइम आएगा उस टाइम ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा और ये ऑक्सीटोसिन जो है वो प्लेसेंटा ही देखो एस्ट्रियोल रिलीज करेगा और ये जाके प्रमोट करेगा ऑक्सीटोसिन को।
और ईस्ट्रियोल जो होता है इस प्रोसेस को इनिबिट कर देता है और ऑक्सीटोसिन भी इस प्रोसेस को इनिबिट कर देता है। यानी कि अब प्रोजेस्टेरोन ने जो इनिबिट कर रखा था यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को जो रोक रखा था वो अब स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही स्टार्ट हो जाते हैं ये फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्सेस के नाम से इनको जानते हैं और बाद में जो बेबी है वो बाहर आ जाता है। लैक्टेशन यानी कि जो मैमरी ग्लैंड्स हैं उनसे ब्रेस्ट का, ब्रेस्ट में से जो है मिल्क का सिक्रीशन जो है वो होने लग जाएगा और साथ के अंदर क्या होगा, इस मिल्क के अंदर आईजीए एंटीबॉडी आपके लिए अवेलेबल रहेगी, एंटी आईजीए एंटीबॉडी, ये आपको नेचुरल इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाती है। तो ये था आपका, आ, आपका लेक्चर। तो नेक्स्ट जो आपका लेक्चर रहेगा lecture number four, that will be related to the reproductive health, कि किस तरीके से और कौन-कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिनको हम चूज, चूज कर सकते हैं एज ए कॉन्ट्रासेप्शन के लिए, कोई पेरेंट्स जो हैं कौन-कौन से मेथड्स हैं जो फर्टिलाइजेशन के लिए अवेलेबल हैं। तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये चैप्टर जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है इस यूनिट का, तो इसको आप डिटेल में पढ़िए। Menstrual cycle, reproductive, spermatogenesis, oogenesis, इन सबसे डेफिनेटली क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं। हार्मोनल कंट्रोल जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसका जो ये बनाया है चार्ट आपने, इसको आप ध्यान से रखेंगे कि प्लेसेंटा क्या क्या रिलीज करता है नॉर्मल कंडीशंस में। तो ये, ये सारा था आज का lecture. Thank you very much.